गौशाला में गायों की मौत के मामले में खुलासा, बाहर से गायों को गौशाला में रखा, उनकी हुई मौत। पीएम के बाद पेट में मिली 25 किलो पॉलीथीन। shivpuri से खबर सामने आ रही है। shivpuri के लुधावली स्थित गौशाला में लगातार हो रही गौवंशों की मौत के मामले में आज नगर पालिका अध्यक्ष गायत्री शर्मा ने गौशाला का औचक निरीक्षण किया है। निरीक्षण के दौरान अध्यक्ष ने गौशाला की सारी व्यवस्थाओं को देखा। वहीं गौशाला में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं पाई गई। साथ ही भूसा, हरा चारा, पानी की व्यवस्था पर्याप्त मात्रा में मिली। गायों की मौत के बारे में जब गायत्री शर्मा से चर्चा की गई तो उन्होंने बताया कि जो गाय बाहर से गौशाला में भर्ती की जा रही है उन गायों की मौत हो रही है। जब कारण के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि बाहर से जो गाय भर्ती हो रही हैं वो गाय अधिक मात्रा में पॉलीथीन खा कर आती हैं और गौशाला में दाना खान पान बदलने से पाचन क्रिया में बदलाव आता है। साथ ही उन्हीं गायों की मौत हुई है। मृत गायों का पीएम भी कराया गया है। गायों के पेट में से 25 से 30 किलो पॉलीथीन मिली है। बछड़े में 15 किलो तो गाय में 25 से 30 किलो निकली पॉलीथीन। shivpuri में गायों के मृतक होने के बाद जब गायों का डॉक्टर ने पीएम किया तो डॉक्टर ने बताया कि बछड़े में 15 किलो पॉलीथीन पाई गई, वहीं गाय में 25 से 30 किलो पॉलीथीन पाई गई। जब उन्होंने मृतक गायों के पीएम किए तो उनके पेट में से अधिक मात्रा में पॉलीथीन पाई गई। इसलिए गायों की मौत के मामले में कोई बीमारी का संकेत नहीं है, बल्कि पॉलीथीन खाने से जो गाय गौशाला में भर्ती होती है उनके खान पान में बदलाव होने से वह पाचन क्रिया नहीं कर पाती हैं। डॉक्टर बालकृष्ण शर्मा ने बताया कि गायों की मौत का मामला सामने आया है तो उन्होंने एक महीने में चार गायों का पीएम किया है। वहीं उन्होंने बताया कि 100 किलो के बछड़े में लगभग 15 किलो पॉलीथीन निकली है। बाजार में पॉलीथीन का हो रहा जबरदस्त उपयोग। शासन प्रशासन भले ही कितने ही चालानी कार्यवाही और पॉलीथीन बंद का आह्वान कर ले, लेकिन बाजारों में लगातार पॉलीथीन उपयोग की जा रही है। बाजारों में पॉलीथीन का उपयोग बंद नहीं हुआ है। इसका जीता जागता उदाहरण है कि हाल ही में गायों की मौत के मामले में पॉलीथीन का मामला सामने आया है। पॉलीथीन खाने से गायों की मौत हो रही है।
यहाँ पर पशुओं के मरने की बात सामने आई, जिसको लेके आपने एक अचानक निरीक्षण किया गौशाला का, क्या रीजन है, क्या दिक्कत आ रही है?
जी। डॉक्टर साहब का तो ये कहना है कि जो जानवर बाहर से लेके आ रहे हैं वो पॉलीथीन खाए हुए हैं और वो जानवर यहाँ आके उन्होंने भूसा खाया तो चारा दाना पानी बदलता है तो वो ज्यादा डाइजेशन मतलब नहीं कर पाए उसको और पॉलीथीन निकली
तो पोस्टमार्टम हुआ, उसमें क्या निकल के सामने? बड़ी मात्रा में पॉलीथीन।
बड़ी मात्रा में।
सर, गायों का मरना लगातार जारी है, क्या कारण है सर, ये लगातार गाय क्यों मर रही है?
मैं ये बताना चाहूँगा कि बात देखो क्या है, गायों का क्या रहता है, जो गौशाला है मेनली निराश्रित गौवंश के लिए रहती है। तो पहले जो भी जानवर आते हैं पहले से ही टूटे फटे या कोई परेशानी, जो वैसे जो आवारा जानवर है वही लेके आए हुए थे, वो बाहर से क्या है पॉलीथीन वगैरह भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में खाए हुए रहते हैं, तो पॉलीथीन वगैरह रहती है, वो वही हो रहता है। और उसके बाद फिर क्या है, कभी दाना चेंज हो जाता है। अभी जो अभी जो है दाना थोड़ा चेंज हुआ, उसकी वजह से भी थोड़ा सा इशू आ जाता है। बड़े जानवर हैं कुछ,
आपने जो अभी पोस्टमार्टम करे हैं उसमें क्या निकल के सामने आया?
उसमें तो पॉलीथीन काफ़ी अमाउंट में निकली थी जो पशुओं का।
कितनी पॉलीथीन निकली है लगभग पेट में?
अलग मैं अंदाज से बता सकता हूँ, मैंने वेट नहीं किया, अंदाजन ऐसे छोटा एक जानवर था सौ किलो का, तो उसमें पंद्रह सौ पंद्रह किलो के आसपास थी। एक बड़ी गाय थी जिसका किया उसमें हो सकता है पच्चीस से तीस किलो के आसपास पॉलीथीन मैंने देखी।